दोस्तों आज हम बात करेंगे कि अगर आपका पैन कार्ड टूट गया है या फिर कहीं पर गुम हो चुका है तो ऐसे में दोस्तों आप उस पैन कार्ड को कैसे डाउनलोड्स करेंगे या फिर कैसे ऑर्डर करोगे। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा समय बर्बाद ना करते हुए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करना और इस चैनल पर पहली बार आए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। पैन कार्ड को ऑर्डर करने के लिए आपको गूगल पे सर्च करना है रीप्रिंट पैन कार्ड। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको जो भी स्टेप बता रहा हूँ आपको सिर्फ हमें फॉलो करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप सब लोगों के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाता है। आपको सबसे फर्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक यहाँ पर कर लेना है। अब यहाँ पर दोस्तों आप लोग देखेंगे आपसे यहाँ पर पैन कार्ड का नंबर पूछा जा रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग अपना पैन कार्ड का नंबर यहाँ पर फिल करेंगे। उसके बाद आप लोग अपना आधार कार्ड का नंबर यहाँ पर फिल कर देंगे। यहाँ पर नीचे आपसे डेट ऑफ बर्थ पूछा जा रहा है तो आप लोग अपना डेट ऑफ बर्थ यानी कि यहाँ पर मंथ फिल करना, यहाँ पर ईयर फिल कर देना। उसके बाद आपको नीचे आ जाना है, यहाँ पर आपको टिक का निशान कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको जो ये कैप्चा शो रहा है इस कैप्चा कोड को आपको इस वाले बॉक्स में फिल करना है। उसके बाद आप सबमिट के बटन पर क्लिक कर लेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं आप सब लोगों के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो चुका है। दोस्तों यहाँ से आप लोग अपने पैन कार्ड में मोबाइल नंबर और साथ में ईमेल आईडी को भी चेंज कर सकते हो। यहाँ पर दोस्तों आप यहाँ पर मोबाइल नंबर ईमेल आईडी को भी चेंज कर सकते हो। अगर दोस्तों आप लोगों को अपने पैन कार्ड में मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी को चेंज करना है, इस पर भी दोस्तों मैंने वीडियो बनाया है, जा करके आप हमारे चैनल पर विजिट करके देख सकते हो। यहाँ पर दोस्तों आपको सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पर जो भी डिटेल्स है मिलान कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर दोस्तों आपसे पूछा जाता है सेलेक्ट कोई भी यहाँ पर एक ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना है ओटीपी के लिए, ठीक है। तो अगर दोस्तों आप लोग अपने पैन कार्ड को बनवाते समय ईमेल आईडी या फिर मोबाइल नंबर दिए हो तो दोस्तों आपको उस पर सिलेक्ट करना होता है, ठीक है। ध्यान रखना जो भी ऑप्शन यहाँ से आप सिलेक्ट करते हो उस पर एक वन टाइम पासवर्ड सेंड होता है, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों मैं मोबाइल नंबर को सिलेक्ट करता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर I agree के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद जनरेट ओटीपी के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं आपके पैन कार्ड में जो मोबाइल नंबर रजिस्टर हुआ है उस मोबाइल का फोर डिजिट आपको लास्ट को लास्ट का यहाँ पर शो हो जाता है। इस नंबर पे आपका ओटीपी सेंड कर दिया गया है। दोस्तों ये ओटीपी 10 मिनट के लिए मान्य होगा। अगर उसके बाद आप इस ओटीपी को डालकर वेरीफाई करते हैं तो दोस्तों वहाँ पर अमान्य हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों आपको ओटीपी वो फिल करना है। उसके बाद वैलिडेट के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पर दोस्तों आप लोग देखेंगे आप सब लोगों के सामने मोड पेमेंट का ऑप्शन आ चुका है। दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर आपको कोई भी पैन कार्ड को रिप्रिंट कराना होता है, यानी कि दोस्तों अगर आपका पैन कार्ड कहीं पर गुम हो जाता है या फिर टूट जाता है, आपको सेम वही पैन कार्ड को ऑर्डर करने के लिए पचास रुपये का पेमेंट्स करना होता है। आपके पैन कार्ड में जो भी एड्रेस होता है उसी एड्रेस पर आपका पैन कार्ड सेंड कर दिया जाता है। दोस्तों यहाँ पर पेमेंट्स करने के लिए आपको दो मेथड्स मिलते हैं, लेकिन दोस्तों यहाँ पर हम लोग पहला मेथड्स यूज करने वाले हैं, क्योंकि दोस्तों यहाँ से हम लोग Paytm wallet, credit card, debit card, net banking और यूपीआई से पेमेंट्स कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर हम लोग टिक कर लेंगे और उसके बाद नीचे आपको मिलता है दोस्तों चार्ज कितना आपको पे करना है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर पूरे पचास रुपये का चार्ज करना है। नीचे आपको I agree के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद प्रोसीड टू पेमेंट्स के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर लेना है। अब दोस्तों यहाँ पर आप लोग देखेंगे आप लोगों से कंफर्म पेमेंट्स करने के लिए बोला जा रहा है। यहाँ पर दोस्तों आपका ट्रांजैक्शन आईडी भी दिख जाता है। नीचे आपको पे कंफर्म के ऑप्शन पर क्लिक करना है अगर आपको अपने पैन कार्ड को ऑर्डर करना है तो। चलिए दोस्तों यहाँ पर हम लोग पे कंफर्म के ऑप्शन पर क्लिक कर लेते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं आप लोगों से दोस्तों पचास रुपये का पेमेंट्स मांगा जा रहा है। यहाँ पर आपको मिलते हैं दोस्तों डेबिट कार्ड से भी आप पेमेंट्स कर सकते हो, क्रेडिट कार्ड से भी दोस्तों आप पेमेंट्स कर सकते हो, यूपीआई से भी दोस्तों आप पेमेंट्स कर सकते हो। अगर आपके पास नेट बैंकिंग है तो दोस्तों आप नेट बैंकिंग से भी पेमेंट्स कर सकते हो। यहाँ पर दोस्तों हम लोग सिंपली यहाँ पर पे यहाँ पर यूपीआई से पेमेंट्स करने वाले हैं तो हम लोग यूपीआई के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यूपीआई के ऑप्शन पर जैसे ही दोस्तों आप क्लिक करते हैं उसके बाद आप लोगों का जो भी भीम यूपीआई है उस भीम यूपीआई को आप यहाँ पर फिल करेंगे। उसके बाद दोस्तों आप पे के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही दोस्तों आप पे के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं, आप लोग जैसे ही पेमेंट्स को कंफर्म कर देते हैं, आपको यहाँ पर पेज को कट नहीं करना है। उसके बाद दोस्तों आपको रिडायरेक्ट यहाँ पर फिर से एनडीएसएल वेबसाइट पर कर दिया जाता है। उसके बाद आपको यहाँ से एक पीडीएफ को डाउनलोड करना होता है, जहाँ पर दोस्तों आप लोगों का ट्रांजैक्शन नंबर और ऐसे करके दोस्तों आपको बहुत से डिटेल्स वहाँ पर मिलते हैं। तो दोस्तों मैं बिल्कुल भी पैन कार्ड को ऑर्डर नहीं करने वाला हूँ, सिर्फ दोस्तों मैं आप सब लोगों को बताने के लिए इस वीडियो को बनाया हूँ। अगर दोस्तों आप लोगों का पैन कार्ड टूट गया है या फिर कहीं गुम हो चुका है तो दोस्तों आप लोग कुछ इस प्रक्रिया से अपने पैन कार्ड को फिर से रिप्रिंट करवा सकते हैं। दोस्तों हम उम्मीद करेंगे ये वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। अगर आप लोगों को ऐसी वीडियो देखना पसंद करते हैं तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों में शेयर करना, इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।